Earth education centre में आपका स्वागत है। आज हम लोग Bihar civil court clerk, reader, steno एवं प्यून के प्रारंभिक परीक्षा होने वाले प्रारंभिक परीक्षा का हम लोग कंप्यूटर सेक्शन करने वाले हैं। कंप्यूटर सेक्शन करने वाले हैं का सेट नंबर फाइव करने वाले हैं। यदि अभी तक आप लोग ने वन से लेकर फोर सेट तक नहीं देखे हैं तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में जाकर प्लेलिस्ट है, प्ले या प्लेलिस्ट में जाकर आप लोग वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। एकदम हूबहू इसी तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे Bihar Civil Court में। तो देखिए, पहला जो प्रश्न है, गणना और तुलना करने के लिए डैश का उपयोग होता है। ये पंद्रह क्वेश्चन पूछा जाएगा। गणना और तुलना करने के लिए डैश का उपयोग होता है। तो देखिए, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा A L U, arithmetical logical unit, arithmetic logic unit होता है। कंप्यूटर में दिए गए आदेश को क्रियान्वयन गणितीय तर्क की इसी के यूनिट के द्वारा किया जाता है, लॉजिक यूनिट। एल यू का काम है लॉजिक यूनिट करना, यानी टू प्लस अगर टू करते हैं तो ये फोर होगा। ये लॉजिक यूनिट का ही काम होता है, इसका नाम ही है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। तो आप लोग अच्छे, I hope आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। देखिए नेक्स्ट प्रश्न जो है, कंप्यूटर प्रणाली में निम्न में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम जो है नहीं है। इसमें से पूछा गया है कि कंप्यूटर प्रणाली में कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर जो हो जाएगा M S Office. M S Office जो है एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ना कि ऑपरेटिंग सिस्टम। जबकि विंडोज, यूनिक्स, लिनक्स ये सभी जो है एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। इस तरह से इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर। देखिए अगला जो प्रश्न है, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी का संक्षिप्त रूप क्या होगा। तो क्या हो जाएगा, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा PROM, programmable read only memory का संक्षिप्त रूप होता है। रोम का आप लोगों को पता है रीड ओनली मेमोरी हो जाएगा। रैम का जो होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी हो जाएगा। ठीक है, तो I hope आप लोग अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। बिल्कुल इसी पैटर्न पर यही इसी तरह के क्वेश्चन आपको सीधे प्रश्न जो कि एग्जाम में मिल जाएंगे। किसी विशिष्ट फाइल का नाम बदलने के लिए किस फंक्शन की का प्रयोग किया जाता है। इस प्रश्न का सही उत्तर जो होगा एफ टू का इस्तेमाल किया जाता है। किसी भी फाइल का नाम बदलने के लिए फंक्शन की जो है एफ टू का इस्तेमाल किया जाता है। अगर एफ वन की बात की जाए तो हेल्प विंडो खोलने के लिए, हेल्प विंडो खोलने के लिए एफ वन का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि एफ थ्री, एफ थ्री की का इस्तेमाल फाइल या फोल्डर खोलने के लिए किया जाता है।
और एफ फोर का इस्तेमाल जो है, एफ फोर का इस्तेमाल सक्रिय लिस्ट की सूची प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है। और एफ ट्वेल्व की अगर बात की जाए तो सेव एज डायलॉग बॉक्स खोलने के लिए एफ ट्वेल्व का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ से शॉर्टकट की से भी आपको प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। अगला जो प्रश्न है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड फाइल में क्लिपबोर्ड को की सामग्री को पेस्ट करने के लिए किस कीबोर्ड शॉर्टकट का प्रयोग किया जाता है? तो पेस्ट करने के लिए जो होता है कंट्रोल प्लस भी का इस्तेमाल होता है। कंट्रोल प्लस सी से होता है कॉपी और कंट्रोल प्लस भी से हो जाता है पेस्ट होता है। तो इस तरह से इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगर कंट्रोल प्लस ए की बात की जाए तो सेलेक्ट ऑल हो जाता है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा ऑफिस पैकेज नहीं है? इनमें से कौन सा जो है ऑफिस पैकेज नहीं है? तो यहाँ देखिए डब्ल्यू पी सी भी है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2010 ये भी है, क्वांटम जो होता है ये जो है ऑफिस पैकेज नहीं होता है, लिब्रा ये भी हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल क्या होता है? इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल क्या होता है? तो यहाँ पर देखिए आईपी होता है, आईपी एड्रेस होता है, टीएसपी होता है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल या आईपी इंटरनेट प्रोटोकॉल, ये होता है इंटरनेट का प्रोटोकॉल होता है। तो ऑप्शन ए इसका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, यदि किसी एमएस वर्ड में कंट्रोल ए की कुंजी का प्रयोग करते हैं तो आप क्या करने का प्रयास कर रहे होते हैं? तो आपको जैसा पहले बता चुके हैं, फाइल के मौजूद संपूर्ण टेक्स्ट को सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस ए का इस्तेमाल किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। इसका पीडीएफ प्राप्त करने के लिए डिस्क्रिप्शन के नीचे टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहां से इसका पीडीएफ भी आप प्राप्त कर सकते हैं। देखिए ब्लिंकिंग पॉइंट जो टेक्स्ट आपकी पोजीशन दर्शाता है उसे क्या कहा जाता है? देखिए कर्सर कहा जाता है। तो ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, डीबगिंग में कौन सी प्रक्रिया होती है? डीबगिंग जो है, डीबगिंग की बात की जाए तो ये एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है जो त्रुटियों को जांच करने के लिए होता है। तो ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। ये चीज आप लोग ध्यान में रखिएगा।
अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया के नेटवर्क को लोग हॉल नेटवर्क भी कहा जाता है? तो इसका हो जाएगा वैन हो जाएगा। वैन का अर्थ होता है WAN wide area network, LAN होता है लोकल एरिया नेटवर्क, और जबकि पैन जो होता है वो होता है प्राइवेट या पर्सनल एरिया नेटवर्क। और टैन की बात की जाए तो टैन जो होता है ये होता है tax deduction and collection account number. तो ये सारे याद रखिएगा आप लोग। अगला जो प्रश्न है, डैश का अर्थ उन अवांछनीय वाणिज्यिक ईमेल से है जिसकी इंटरनेट पर बाढ़ रहती है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा स्पैम। ये प्रश्न देखिए पिछले बार जो है एग्जाम हुए थे उसमें भी ये प्रश्न पूछा गया था, सिविल कोर्ट के क्लर्क के एग्जाम में ये प्रश्न पूछा गया था और इस बार भी पूछे जाएगा, किसी ना किसी शिफ्ट में जरूर रहेगा। अगला जो प्रश्न है, एम एस वर्ड 2010 में डॉक्यूमेंट के एक से ज़्यादा पिक्चर को सेलेक्ट करने के लिए किस शॉर्टकट की को प्रेस करते हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा कंट्रोल। एम एस वर्ड दो 2010 में डॉक्यूमेंट की एक से ज़्यादा पिक्चर को सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल का इस्तेमाल करते हैं। अगला जो प्रश्न है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में रिप्लेस विकल्प उपलब्ध उपलब्ध है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन हो जाएगा एडिट मेन्यू में। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जो है रिप्लेस विकल्प जो उपलब्ध रहता है वो एडिट मेन्यू में उपलब्ध रहता है। तो ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आज के सेट का आखिरी प्रश्न, M S Word 2010, M S Word 2010 में कौन सा टैब पर क्लिक करने पर ओपन कमांड आती है? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option number A, file tab. Edit menu M S Word का दूसरा मेन्यू होता है। इस मेन्यू को डॉक्यूमेंट फाइल के संपादन से संबंधित ऑप्शन दिए होते हैं। तो यदि आपको यह वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जब भी इस पर कोई न्यू वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपको, और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बस इतना ही। जय हिंद।